आज क्लास हम स्टार्ट करेंगे next topic that is damped oscillations. सबसे पहले जो है हम इसकी डेफिनेशन की जानिब मूव करेंगे। The oscillations of a system, किसी भी सिस्टम की ऑसिलेशंस, ऑसिलेशंस का मतलब है vibrations. The oscillations of a system, systems की ऑसिलेशंस इन द प्रेजेंस, मौजूदगी में, ऑफ सम रेजिस्टिव फोर्स, किसी रेजिस्टिव फोर्स की मौजूदगी में। यहाँ पे रेजिस्टिव फोर्स का मतलब है किसी भी किस्म की कोई हिंड्रेंस, कोई रुकावट। मिसाल के तौर पर अगर हम लोग एक बेल की एग्जांपल लें तो बेल जो है वो क्या करती है, वो प्रोड्यूस करती है वाइब्रेशंस को। बेल जो है वो जैसे ही वाइब्रेशंस को प्रोड्यूस करेगी तो उसकी बेल जो है वो हमें सुनना जो है वो जो है वो आहिस्ता आहिस्ता उसकी रिंग जो है वो हमें सुनाई देगी। पहले उसकी जो रिंग हमें सुनाई देगी वो बहुत ज़्यादा जो है वो लाउड होगी। जैसे ये ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में देखें कि जैसे ही बेल को जब हमने रिंग करना है तो उसका वॉल्यूम जो है बहुत ज़्यादा तेज़ होगा और फिर आहिस्ता आहिस्ता उसका वॉल्यूम जो है वो कम होता जाएगा और एक ऐसा पॉइंट आएगा जिसमें उसकी वॉइस जो है वो बिल्कुल जो है वो ख़त्म हो जाएगी। It means के द फोर्स ऑफ फ्रिक्शन के इस बेल में जो है वो एक फोर्स डोमिनेट की, that is called frictional force. इसने क्या किया, it retard, इसने रोक दिया द मोशन, इसकी मोशन को, इसने इसकी मोशन को रोक दिया। So the system will not oscillate, अब सिस्टम जो है वो इसका ऑसिलेट नहीं करेगा। The friction will reduce the mechanical energy of the system. Friction ने क्या किया है, किसी भी सिस्टम की मैकेनिकल एनर्जी को कम कर दिया है। एज टाइम पास जैसे टाइम गुजरता गया तो इसने इसकी फ्रिक्शन ने मैकेनिकल एनर्जी किसी भी सिस्टम की कम कर दी। It means कि उसने उसकी जो फ्रिक्शन है कम करने के बाद जो है उसकी मोशन को डैम्ड कर दिया, उसकी मोशन को जो है वो कम से कम कर दिया। एक ऐसा पॉइंट आया, पहले उसकी वॉइस बहुत ज़्यादा लाउड थी, फिर उसकी वॉइस कम होती चली जाई गई और फिर एक ऐसा पॉइंट आया जिसमें उसकी वॉइस जो है बिल्कुल जो है वो ख़त्म हो गई। सो it means कि हमारी डेफिनेशन भी यही थी कि जिसमें किसी भी सिस्टम की ऑसिलेशन अगर किसी रुकावट की वजह से जो है वो डैम्प्ड हो जाए, किसी रुकावट के वजह से मिनिमाइज़ हो जाए, कम हो जाए, उसे हम बोलते हैं डैम्प्ड ऑसिलेशंस। इसकी नेक्स्ट जो है वो एग्जांपल है शॉक अब्जॉर्बर्स की। जैसे शॉक का मतलब है झटका, अब्जॉर्बर का मतलब है उसको जब्स करना, उसको अब्जॉर्ब करना। अब देखा जाए तो ये शॉक अब्जॉर्बर जो है वो हमारी व्हीकल्स में होते हैं, कार्स वगैरह में सब में और बाइक्स वगैरह में। ये शॉक अब्जॉर्बर्स क्या करते हैं, जैसे ही जो व्हीकल्स हैं किसी भी ऐसे रोड पर चलती हैं जिसमें बहुत ज़्यादा घड़े वगैरह मौजूद हैं, तो ये शॉक अब्जॉर्बर्स क्या करते हैं, उन तमाम जो शॉक्स हैं, उन तमाम झटकों को जो है वो अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेते हैं और हमें जो है वो एक किसी भी किस्म का कोई भी शॉक जो है उससे लगने उसे लगने से बचाते हैं। इसके लिए एक डायग्राम है। इसका जो फर्स्ट वाला पार्ट है, ये वाला पार्ट जो है वो कार के फ्रेम के साथ अटैच होता है। यहाँ पे ये वाला मिड वाला पार्ट जो है दिस इज़ कॉल्ड पिस्टन, और इसके अंदर जो है वो लिक्विड की या किसी भी ऑयल की फिलिंग हुई होती है। इसका जो निचला वाला ये वाला पार्ट है this is attach to the car axle, ये कार के एक्सल के साथ जो है वो अटैच हुआ होता है।
शॉक अब्जॉर्बर जो है वो it consist of a piston, ये पिस्टन पर मुश्तमिल होता है, मूविंग थ्रू ए लिक्विड, जिसमें कोई भी लिक्विड जो है मूव कर रहा होता है। The upper part of shock absorber is firmly attach to the body of the car. ये वाला पार्ट जो है वो कार के फ्रेम के साथ जो है वो मजबूती के साथ जुड़ा हुआ होता है। When the car travels over a bump on the road, जैसे ही जो है कार जो है वो किसी ऐसे रोड पर चलती है जिस पर बहुत ज़्यादा गड्ढे हों, द कार में वाइब्रेट वॉयलेंटली, तो कार क्या करना शुरू करती है, वाइब्रेशन स्टार्ट कर देती है। The shock absorbers damp these vibration, ये शॉक अब्जॉर्बर्स क्या करते हैं, इन वाइब्रेशंस को डैम्प कर देते हैं and convert their energy into heat energy, और इसकी एनर्जी को जो है हीट एनर्जी में कन्वर्ट कर देते हैं। सो, यही हमारी डेफिनेशन भी थी कि जब किसी भी सिस्टम में ऑसिलेशंस की वजह से ऑसिलेशंस प्रोड्यूस हो जाएं और उसकी जो फ्रिक्शनल फोर्स डोमिनेट जब कर जाए तो उसकी जो मोशन है वो आहिस्ता आहिस्ता अगर स्लो होती जाएगी तो हम लोग उसे कहेंगे उस टाइप की ऑसिलेशंस को डैम्प्ड ऑसिलेशंस बोला जाएगा। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Wave Motion। Wave Motion में सबसे पहले इसकी दो एक्टिविटीज़ हैं। फर्स्ट में हमने क्या किया, एक वाटर टब लिया, इसके अंदर वाटर को फिलअप कर दिया, यहाँ पे हमने एक पेंसिल को इंसर्ट कर दिया। यहाँ पे पेंसिल को इंसर्ट करने के बाद जब हमने इस पेंसिल को अप एंड डाउन मूव किया तो पानी में जो है वो वेव्स प्रोड्यूस होती जाएंगी। अब यहाँ पे हमने एक मिड में एक कॉर्क रख दिया, जब वेव्स जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता मूव करती हुई जब यहाँ पे आएंगी तो ये कॉर्क क्या करना शुरू करेगा, अप एंड डाउन जो है वो वाइब्रेशन स्टार्ट कर देगा। जैसे ही वाइब्रेशन स्टार्ट करेगा यहाँ पर वेव्स पहुँचेंगी, कॉर्क अपनी पोजीशन पे ही रहेगा, उसके बाद नेक्स्ट जो है वेव्स आगे मूव करना शुरू कर देंगी, लेकिन कॉर्क जो है वो अपनी ही मेन पोजीशन पर जो है वो रहेगा। वेव्स आर प्रोड्यूस, इस तरह हम वेव्स को प्रोड्यूस करेंगे जब जैसे ही हमने पेंसिल को वाटर टब के अंदर डिप किया, लेकिन कॉर्क की पोजीशन चेंज नहीं होगी। नेक्स्ट जो है वो एक्टिविटी नंबर टू है। एक्टिविटी नंबर टू में हमने एक स्ट्रिंग ली, ठीक है, स्ट्रिंग को जो है वो हमने एक एंड जो है वो उसका अपने हाथ में रख लिया और एक एंड को हमने कोई सपोर्ट प्रोवाइड कर दी। अब हमने स्ट्रिंग को क्या करना है, अप एंड डाउन जो है वो मूव करना है। जैसे ही स्ट्रिंग जो है वो अप एंड डाउन मूव करेगी तो क्या होगा, उसमें वाइब्रेशन जो है वो प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएंगी। अब वाइब्रेशन प्रोड्यूस हुई, सबसे पहले यहाँ पे ये कर्व जो है वो ये इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ से वेव जो है वो प्रोड्यूस हो रही हैं। ये वाला एक हमने स्ट्रिंग के ऊपर एक पॉइंट को हमने फिक्स कर दिया और आगे वेव जो है वो प्रोड्यूस होती चले। अब पहले यहाँ पे वेव प्रोड्यूस हुई, अब यहाँ से स्ट्रिंग स्ट्रेट हो गई, यहाँ पे वेव प्रोड्यूस होगी, लेकिन पी पॉइंट जो है वो अपनी ही पोजीशन पर रहा। पी पॉइंट जो है वो अपनी पोजीशन पे ही रहेगा, लेकिन वेव जो है वो आगे की जानिब जो है मूव करती चली जाएंगी, लेकिन ये वाला पार्ट जो है, ये वाला पॉइंट जो है ये अपनी ही जगह पर जो है फिक्स रहेगा। द डायरेक्शन ऑफ वेव, इसमें ये हमें साबित हुआ है कि the direction of wave is perpendicular, कि इसमें वेव्स की जो डायरेक्शन होगी वो परपेंडिकुलर होगी।
जो अपर पार्ट ऑफ वेव होगा this is called crest and the lower part of wave is called trough. अब आगे नेक्स्ट है वेव की डेफिनेशन। वेव की डेफिनेशन है it is a disturbance in the medium, या किसी भी मीडियम में डिस्टर्बेंस है विच कॉजेज, जो सबब बनती है द पार्टिकल्स ऑफ मीडियम, उस मीडियम के पार्टिकल्स का टू अंडरगो वाइब्रेटिंग मोशन, के पार्टिकल जो है वो वाइब्रेटरी मोशन करे about mean position, mean position पर। जैसे मैंने पहले एक्टिविटी नंबर वन में बताया था कि जैसे ही हमने यहाँ पे पेंसिल को डिप किया तो वेव जो है प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएंगी। अब वेव्स प्रोड्यूस हुई तो कॉर्क तक जब पहुँचेंगे तो कॉर्क जो है वो भी वाइब्रेट करना शुरू कर देगा, लेकिन कॉर्क की पोजीशन चेंज नहीं होगी, वो अपनी मीन पोजीशन पे ही वाइब्रेशन करता जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है वेव्स की टाइप्स। वेव्स की दो टाइप्स हैं, mechanical waves and electromagnetic waves. Mechanical waves वो होती हैं the waves which require any medium, जिसमें वेव्स, वो वेव जिसमें किसी भी किस्म की मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है। मिसाल के तौर पर इसकी सिंपल एग्जांपल साउंड वेव्स की है। जैसे साउंड वेव्स जो है उसको किसी भी मीडियम की ज़रूरत होती है। अब मीडियम से मुराद क्या है? मीडियम से मुराद ये है कि हमें, हम जब हम बोलते हैं तो हमारी वॉइस जो है वो ट्रैवल करती है, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करती है। जब एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करती है उसकी रीज़न ये होती है कि एयर के पार्टिकल जो हैं वो उसको मूव कराते हैं एक जगह से दूसरी जगह। सो एयर जहाँ पे जो है वो हमारे साउंड वेव्स में एयर क्या है वो एज अ मीडियम जो है वो वर्क कर रहा है। नेक्स्ट इसकी टाइप है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स वो होती हैं जिसमें किसी भी किस्म की मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती। अब इसमें किस तरह के मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती, अब मीडियम से मुराद इसमें क्या है। अब मिसाल के तौर पर अगर हम यहाँ पे एक सन की बात करें, सन से रेज हमारी अर्थ ज़मीन पे पहुँच रही हैं और वो कैसे पहुँच रही हैं, इसके दरमियान में क्या है, वैक्यूम है। अब वैक्यूम क्या है, वो मीडियम नहीं है। सो लेकिन जो है सन से जो है वो हमारे अर्थ तक जो है वो वेव्स पहुँच रही हैं, इसमें दरमियान, इन दोनों के दरमियान में वैक्यूम है। वैक्यूम जो है वो किसी भी किस्म का मीडियम नहीं है। अब इसके एग्जांपल में आ जाएगा एक्स रेज आ जाएंगी, हीट रेज आ जाएंगी, लाइट रेज आ जाएंगी। जितनी भी हमारी रेज हैं इन्हें किसी भी किस्म के मीडियम की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन मैकेनिकल वेव्स में जो है वो मीडियम की ज़रूरत होती है।